डोरक टेक्निक, ये टेक्निक से हम ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की इंटेंसिटी को पता करना और स्टॉर्म आइस की प्रेजेंस को पता करना और क्लाउड के पैटर्न को पता करना, इस तरह की चीज़ों को प्रेडिक्ट करने के लिए धोरक टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। Particularly vulnerable tribal group, government of India ने इनिशिएट किया है वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स को आइडेंटिफाई करने के लिए और इसी की कैटेगरी का नाम है पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। इसमें कुल मिलाकर 75 पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स को आइडेंटिफाई किया गया है। इसको आइडेंटिफाई करने के लिए कैटेगरी क्राइटेरिया देखा जाए तो प्री एग्रीकल्चर लेवल टेक्नोलॉजी होना चाहिए, लो लेवल लिटरेसी होना चाहिए, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस और डिक्लाइनिंग और पॉपुलेशन की स्टैग्नेशन होना चाहिए। और इस क्राइटेरिया को एलिजिबिलिटी रखने वाले पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स में क्लासीफाई किया जा सकता है। थर्मोक्रास्ट, जो परमाफ्रॉस्ट पूरे साल भर फ्रोजन रहना चाहिए वो अचानक मेल्ट होने लगे और आइस ब्लॉक्स बड़े-बड़े मेल्ट होकर ग्राउंड्स कोलैप्स होने लगे तो उसे थर्मोक्रास्ट कहते हैं। टोकनाइजेशन, टोकनाइजेशन एक्चुअली एक कार्ड डिटेल्स को रिप्लेस करता है एक अल्टरनेटिव कोड फॉर्म में, और इसी अल्टरनेटिव कोड फॉर्म को एक आइडेंटिटी की तरह यूज़ किया जाता है नेटवर्क में। ग्राउंड लेवल ओजोन एक तरह का कलरलेस और हाईली इरिटेटिंग गैस है जिसे सेकेंडरी पोल्यूटेंट भी कहा जा सकता है। इसे प्राइमरी पोल्यूटेंट्स जब रिएक्ट करते हैं सनलाइट और स्टैग्नेंट एयर के साथ तब ये बनते हैं। वो एयर पोल्यूटेंट्स नाइट्रोजन ऑक्साइड और वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। साथ ही साथ मीथेन जो है ग्राउंड लेवल ओजोन में फॉर्मेशन में कंट्रीब्यूट करते हैं। ह्यूमन एक्टिविटीज़ को देखा जाए तो agriculture, fuel exportation, landfills methane के एमिशंस पे कंट्रीब्यूट करते हैं। साथ ही साथ में नेचुरल सोर्सेज को देखा जाए तो वेटलैंड्स भी एक तरह के बड़े कंट्रीब्यूटर्स हैं मीथेन को लेकर। Ground water scheme, Atal Bhujal Yojana एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो कि ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट के लिए बनाया गया है। इसमें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन और एरियाज़ को आइडेंटिफाई करना और सस्टेनेबल ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट को बनाए रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फंड्स के फीचर्स को देखा जाए तो grant in aid, World Bank भी इसमें इन्वॉल्व है। जिस तरह के रिजल्ट्स अचीव किए जाते हैं स्टेट्स के थ्रू, उसी तरह से उन्हीं बेस के ऊपर उन्हें फंड्स को दिया जाना और बढ़ाया जाना का प्रोविज़न का प्रावधान किया गया है। रेडियो आइसोटोप्स एप्लीकेशंस, थिकनेस पता करने के लिए चाहे वो प्लास्टिक्स हो या मेटल्स हो और रबर हो या टेक्सटाइल हो या पेपर हो।
Protein studies life science research में और लीक्स कहीं है या नहीं इंडस्ट्रियल पाइपलाइंस में, ऑयल वेल्स में, साथ ही साथ में बोन फॉर्मेशन को स्टडीज़ करने के लिए, मेटाबॉलिज्म को स्टडी करने के लिए, साथ ही साथ में माइनिंग्स में मटेरियल को एनालाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ऑब्जर्वेशनल स्टेटमेंट देखना चाहिए कि बोलिविया और न्यूजीलैंड ने लीगल राइट्स दिया है नॉन ह्यूमंस के लिए। Free B social welfare schemes जो हैं जिस पे बहुत ज़्यादा खर्चा आता है, वो सिर्फ एक्सचेकर पर प्रेशर ही नहीं डालते हैं, बल्कि एक तरह का अपवर्ड प्रेशर क्रिएट करते हैं यील्ड को लेकर, अगर वो फाइनेंस मार्केट बोरोइंग से लिया गया है तो। देखा जाए तो अलग अलग वेलफेयर स्कीम्स में डिस्कॉम सेक्टर्स बहुत ही हाई लेवल की लाइबिलिटीज रखता है comparatively Covid shocks, natural calamities और पेंशन स्कीम्स।